फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत किस गोलार्ध में स्थित है? इसका उत्तर होगा उत्तरी गोलार्ध। सेकंड क्वेश्चन है, भारत की स्थल सीमा की लंबाई कितनी है? तो इसका उत्तर होगा 15,200 किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, भारत एवं चीन की सीमा को क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर है मैकमोहन रेखा। अगला क्वेश्चन है, तीन ओर बांग्लादेश से घिरा राज्य कौन है? तो इसका उत्तर होगा त्रिपुरा। अगला क्वेश्चन है, अरावली की पहाड़ियाँ किस राज्य में हैं? इसका उत्तर होगा राजस्थान। अगला क्वेश्चन है, जहां आज हिमालय पहाड़ है वहां पर कौन सा समुद्र था? तो इसका उत्तर होगा टिथिस नामक उथला समुद्र। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सतपुड़ा की पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित हैं? तो इसका उत्तर होगा मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, सतपुड़ा की पहाड़ियाँ किन चट्टानों से बनी हुई है? तो इसका उत्तर होगा ज्वालामुखीय। अगला क्वेश्चन है, दक्कन का पठार किस राज्य में स्थित है? इसका उत्तर होगा महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है, नीलगिरी की पहाड़ियाँ किस राज्य में किस राज्य में है? तो इसका उत्तर होगा तमिलनाडु। अगला क्वेश्चन है, भारत का रूर किसे कहा जाता है? तो इसका उत्तर होगा छोटा नागपुर पठार, जो कि रांची में है। अगला है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहाँ स्थित है? इसका उत्तर होगा बंगाल की खाड़ी। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन है? इसका उत्तर होगा अंडमान निकोबार। अगला क्वेश्चन है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप हैं? इसका उत्तर होगा दो सौ सैंतालीस। अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी कहाँ है? इसका उत्तर होगा पोर्ट ब्लेयर। तो बच्चों, आपको ये जानकारी कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट में बताइए आपको जीके किस टॉपिक पर चाहिए। मिलता हूँ फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना अपना ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।